या देवी सर्वभूदेश शक्ति रूपेल संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा हमारी चेतना के अंदर सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण इन तीनों प्रकार के गुण व्याप्त हैं प्रिकति के साथ इसी चेतना के उत्सों को नौरात्री कहते हैं। इन नौ दिनों में पहले तीन दिन तमो गुणी प्रिकति की आराधना करते हैं। इसके बाद तीन दिन रजो गुणी और बाद में तीन दिन सतो गुणी प्रवत्ति की आराधना का महत्तो है। दुर्गा लक्ष्मी और सरस्वती इन तीनों ही रूपों में देवी मा की आराधना की जाती है देवी मा सर्वत्र व्याप्त हैं समस्त जीवजन्तों में चेतना के रूप में इस्थित विद्धमान है या देवी सर्वभूदेश चेतनेत भी दियत है नवरात्र पूजन के चोथे दिन कोश्मांडा देवी के उपासना की जाती है इस दिन साधक का मन अनाहत चक्र में अवस्थित होता है अद्था इस दिन उसे अतिंत पवित्र और अचंचल मन से कोश्मांडा देवी के स्वरूप को ध्यान में रख कर पूजा उपासना के कारी में लगना चाहिए जब स्रष्ट्री का अस्तितु नहीं था तब इनी देवी ने प्रम्भंड की रचना की थी अता यही स्रष्ट्री की आधी स्वरूपा आधी शक्ति है इनका निवास सूर्य मंडल के भीतर के लोक में है वहाँ निवास कर सकने की ख्रम्दा और शक्ति केवल इनी में है इनके शरीर की कांति और प्रभाभी सूरी के समान ही देदीब्तमान है इनके तेज और प्रकाश से दसों दिशायें प्रकाशित हो रही है ब्रम्भांड की सभी वस्तुओं और प्राणियों में अवस्तित तेज इनी की जाया है मा की आठ भुजाएं हैं अज़ा ये अश्ट भुजा देवी के नाम से भी विख्यात हैं इनके साथ हाथों में कमंडल, धनुष, बान, कमल पुष्प, अमरित पूर्ण, कलश, चक्र और गदा है आठ में हाथ में सभी सिध्यों और निध्यों को देने वाली जप माला है देवी मा का वाहन सिंग है मा कुश्मान्डा की उपासना से भक्तों के समस्त रोग, शोक मिट जाते हैं इनकी भक्ति से आयू, यश, बल और आरोग की व्रद्धी होती है मा कुश्मान्डा अत्यंद सेवा और भक्ति से प्रसन होने वाली है यदि मनुष्य सच्चे हिर्दे से इनका शानागत बन जाए तो फिर उसे अत्यंद सुगमता से परमपद की प्राप्ति हो सकती है विदि विधान से मा की भक्ति पत पर कुछी कदम आगे बढ़ने पर भक्त साधक को उनकी कृपा का सूश्म अनुभो होने लगता है ये दुख स्वरूप संसार उसके लिए अत्यंद सुखद और सुगम बन जाता है मा की उपासना मनुष्य को सहज भाव से भावसागर से पार उतारने के लिए अत्यदिक सुगम और शेसकर मार्ग है अपनी लोकिक पार लोकिक उन्नती चाहने वालों को देवी मा के सुरूप की उपासना सधयो करने चाहिए चतुर्थी के दिन मा कुश्मांडा की आराधना की जाती है इनकी उपासना से सिध्धियों में निधियों को प्राप्त कर समस्त रोक शोक तूर करके आयु यश में व्रद्वी करने की शमदा है या देवी सर्वभूतेश मा कोश्मांडा रूपेण संस्तिता नमस्तसे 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 नमोनमा हे मा सर्वत्र विराजमान और कोश्मांडा के रूप में प्रसिद अम्बे आपको मेरा बार बार परणाम है मैं आपको बार अमबार नमन करता हूं हे मा मुझे सब पापो से मुक्ति पदान करें अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के पांचमे स्वरूब इसकंद माता के बारे में यदि आपने हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो आपसे अन्रोध है कि सस्क्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें धन्यवाद, देवी मा के गिर्पया पर सदयो भनी रहे जै मादूर के